सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज आपकी जो एग्ज़ाम है, हिंदी का पेपर है, उसके लिए ये आईएमपी क्वेश्चन आप पढ़ के जरूर जाएंगे, एक भी क्वेश्चन आप मिस नहीं करेंगे। सभी प्रश्नों के उत्तर मैं आपको बता रहा हूं, कक्षा 9वीं विषय हिंदी। और आज का जो ये पेपर है ये आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। बिल्कुल, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन से। बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। सही विकल्प, किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? देखिए रिवीजन, ये आपका क्विक रिवीजन है, जल्दी जल्दी आपको याद कर लेने हैं क्योंकि आपकी एग्जाम आज दो बजे से स्टार्ट होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भक्ति काल इसका करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद में कामायनी के रचनाकार हैं, तो कामायनी जयशंकर प्रसाद आप बताएंगे। कामायनी लहर आंसू झरना, ये जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हो जाएगी। इसके बाद में मेरे संग की औरतें मृदुला गर्ग द्वारा रचित क्या है, तो आपको बताना है संस्मरण है। माता पिता में कौन सा समास है, तो आपको याद रखना है द्वंद्व समास है। माता पिता में द्वंद्व समास होता है। रामचंद्रिका के रचनाकार कौन है, तो प्यारे मित्रों आपको बताना है केशवदास। केशवदास रामचंद्रिका के रचनाकार हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस, मेघों की तुलना किससे की गई है, तो मेघों की तुलना पाहुन से की गई है। मेघों की तुलना पाहुन से की गई है। इसके बाद में आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। उपन्यास सम्राट के नाम से जाने जाते हैं, तो मुंशी प्रेमचंद। ठीक है, पंचतंत्र में समास है, द्वंद्व समास है। रात का विलोम शब्द बताइए, तो रात का विलोम होता है दिन। रौद्र रस का स्थायी भाव, तो आपको क्रोध बताना है। एकांकी में अंक पाया जाता है, तो एक अंक पाया जाता है। और समास के कितने भेद होते हैं, तो समास के छह भेद होते हैं। छह भेद आप याद रखेंगे, समास के छह भेद होते हैं। और इसके बाद में ये आपका अति महत्वपूर्ण प्रश्न, नौ दो ग्यारह होना, इसका मतलब होता है भाग जाना। पंचवटी ये खंड काव्य है। सूर सागर तो ये सूरदास जी की रचना है। रीढ़ की हड्डी ये जगदीश चंद्र माथुर की रचना है। और रामचरितमानस ये महाकाव्य है, तुलसीदास जी ने इसकी रचना की है। और विद्यालय ये दीर्घ स्वर संधि है, विद्या प्लस आलय इसका बनता है, तो दीर्घ स्वर संधि आपकी हो जाएगी। और इस जोड़ी को आप अच्छे से याद करेंगे। ठीक है, बिल्कुल आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ जो आपके पेपर में अवश्य देखने को मिलेंगे आपको। देखिए इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको आप देखेंगे, यहाँ पर आपको समझना है। देखिएगा, सबसे फर्स्टली आपको एक बात याद रखनी है कि आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, हर विषय की चीज़ें हमारे इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। इस जल प्रलय में बाढ़ का चित्रण है, ये आपका सत्य है। घुमक्कड़ शास्त्र के रचनाकार राहुल सांकृत्यायन हैं, तो ये भी आपके है। और लासा की ओर नामक पाठ से ये लिया गया है। रचना के आधार पर वाक्य के चार भेद होते हैं, ये आपका गलत है। ठीक, रीढ़ की हड्डी व्यंग प्रधान एकांकी है, ये आपका सही है। और रस के पांच अंग होते हैं, ये गलत है क्योंकि रस के चार अंग होते हैं। चार अंग कौन कौन से हैं, तो आपको याद रखना है विभाव, अनुभाव, संचारी भाव और स्थायी भाव। यथाशक्ति में अव्ययीभाव समास है, ये आपका सत्य हो जाएगा। इसके बाद में एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए वाले अति महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी स्क्रीन के सामने आ चुके हैं। देखिएगा, दो बैलों की कथा नामक पाठ के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद। मृत्यु का तरल दूध किसे कहा गया है? तो बाढ़ के पानी को। शिवालय शब्द का संधि विच्छेद कीजिए, तो इसका संधि विच्छेद हम कर देते हैं, आप याद रखेंगे। शिव प्लस आलय, शिव प्लस आलय, शिव प्लस आलय से बनता है शिवालय, ठीक है। और इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो आठ भेद होते हैं अर्थ की दृष्टि से। और छायावाद के किन्हीं तीन प्रमुख कवियों के नाम, तो आप लिखेंगे प्रसाद, पंत, निराला। प्रसाद मतलब कि जयशंकर प्रसाद, ठीक है। और पंत, पंत मतलब सुमित्रा नंदन पंत, और निराला, निराला मतलब सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। ये आपके छायावाद के तीन प्रमुख कवि हैं, जिनमें महादेवी वर्मा भी चौथी कवयित्री मानी जाती है। गद्य की विधाओं के नाम, तो नाटक एकांकी आप लिख देंगे, नाटक और एकांकी, ये आप लोगों को दो गद्य की विधाएं पूछी है तो दो आप लिख देंगे, ठीक है मित्रों। तो आपको ये जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये हम बताने वाले थे, तो हमने आपको बता दिए हैं। आपको अब सारे के सारे जो प्रश्न हैं वो अच्छे से याद करके जाना है और एक भी क्वेश्चन छोड़ेंगे आप नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना।